ओम शांति। आज 18 फरवरी 2022 है। प्यारे बाबा ने हम बच्चों को बतलाया कि हमें अपनी चलन को सदा ऊंचा और रॉयल बनाना है, क्योंकि हम ऊंचे कुल के हैं। साथ ही साथ ये ध्यान रहे, चाहे कुछ भी हो जाए, हमें अपनी खुशी नहीं गंवानी, रोना नहीं है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, साधारण जीवन में भावना के आधार पर श्रेष्ठ भाग्य बनाने वाले पद्मा पदम भाग्यवान भव। कहा जाता है कि भगवान भावना का भूखा होता है। उसे हमारे धन दौलत, हमारे पास जो कुछ भी कलाएं हैं, जो कुछ भी हम सोचते हैं कि मेरा है, वो उसे नहीं चाहिए। लेकिन बाबा को, भगवान को हमारी श्रेष्ठ भावना चाहिए। और जिसके पास श्रेष्ठ भावना होती है वो अपना भाग्य बना लेता है। तो बाबा ने कहा कि श्रेष्ठ भावना भी जो साधारण होते हैं उनकी भावना श्रेष्ठ होती है। जहाँ पर मेरापन होता है कि मैं कुछ हूँ, ये मेरा है, वहाँ पर देहभान आ जाता है। बाबा ने समय प्रति समय हम बच्चों को बतलाया है कि चाहे हम कितने भी साधारण जीवन में हों, लेकिन हमारी भावना श्रेष्ठ है तो बहुत ऊंच पद पा सकते हैं। बाबा माताओं को कहते हैं कि यदि माताएं पढ़ी लिखी नहीं हैं, ये तो बहुत अच्छा है, क्योंकि उनकी स्लेट साफ है। और स्लेट जब साफ होती है तो बाबा अक्षर बहुत अच्छी रीति से लिखा जा सकता है। बाबा गरीब बच्चों को कहते हैं कि तुम्हारा एक रुपया और गरीब और साहूकार का हजार रुपया एक समान है, तो गरीब होने में भी कोई बुराई नहीं है। बाबा वृद्ध या जिसका शरीर कमज़ोर है उनको भी कहते हैं कि कोई बात नहीं, आप मनसा सेवा के द्वारा अपनी श्रेष्ठ कमाई कर सकते हैं। तो चाहे वर्तमान जीवन में लौकिक रूप से हम कितने भी साधारण हों, लेकिन हमारी भावना सदा श्रेष्ठ रहे। यदि हमारे पास सब कुछ है लेकिन भावना नहीं, तो हम भाग्य नहीं बना सकते। तो अपनी भावना को हमें जागृत करना है, देह अभिमान को समाप्त करना है और बाबा से पूरा भाग्य लेना है। ओम शांति।